गाजिपूर जिले में करोना संक्रवन के नए मरीज मिलने का सिलसला थमने का नाम ही नहीं ले रहा। गाजिपूर में गुरुवार यानि 4 जून को करोना संक्रवन के कुल 21 नए मामले मिले हैं। पता दें कि सुबह में 12 मरीजों का रिजल्ट पॉजटिव आया था, वहीं दोपहर में 9 और लोगों के करोना पॉजटिव होने की रिपोर्ट सामने आई है। जिसके बाद अगर आकड़ा देखें तो गाजिपूर में कुल 152 लोग करोना संक्रमित हो चुके हैं। इन में 84 अभी एक्टिव केस हैं जबकि 68 मरीज ठीक हो चुके हैं। आईए आपको दोपहर में आये रिजल्ट में मिले 9 नए मामलों की विस्तार से जानकारी दें। इन 9 मामलों में 4 छपरा विक्रमपूर ठाना खानपूर के हैं। बता दें कि चारों एक ही परिवार के हैं। इसके अलावा एक वाड नंबर 3 मौहमदाबाद का, एक शिवरामपूर रामबन, भुलकुला का और दो जखनिया ठाना भुलकुला के हैं। वहीं एक मरीज के बारे में अभी कोई जानकारी नहीं आई है। सुबे में पाए गए मरीजों की जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक पर जाएं। गाजिपूर में लगातार करोना संक्रमन का खत्रा बढ़ता जा रहा है। ऐसे में हमारी टीम आपसे अपील करती है कि पूरी सावधानी बरतें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, घर से मास्क लगाकर या किसी अन्य कपले से अपने चेहरे को ढख कर ही बाहर निकलें। और गाजिपूर की ऐसे ही खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।